Transformation दी हुई है और आपको Minimal Polynomial find out करना है। सो, सबसे पहला स्टेप होगा आपके पास कि T of one zero zero, T of zero one zero जो आपका स्टैंडर्ड बेसिस है वो पुट करके मैट्रिक्स फाइंड आउट करना। Minimal Polynomial का मतलब होता है कि लीस्ट कम से कम डिग्री का वो पॉलिनोमियल जो मैट्रिक्स को किल कर दे, जो उसे मार दे। तो शुरुआत करते हैं हम अपने इसके साथ। सबसे पहले हमें लिखना है कि we know that the standard basis जो आपके पास है, स्टैंडर्ड बेसिस जो आर क्यूब का है, standard basis of R cube, वो आपके पास है one zero zero, then zero one zero and zero zero one. ये स्टैंडर्ड बेसिस आपके पास है। तो ये पहली लाइन आपको बतानी है, ठीक है। अब उसके बाद है आपको T of one zero zero की वैल्यू पुट करनी है। T of one zero zero की वैल्यू आपके पास आ जाएगी फाइव माइनस वन और थ्री। फिर T of zero one zero की वैल्यू, तो इसकी वैल्यू होगी माइनस सिक्स, फोर और माइनस सिक्स। और T of zero zero one की वैल्यू ये होगी माइनस सिक्स, टू और माइनस फोर। फाइनली जो मैट्रिक्स ए होगी, ए का मतलब matrix of T with respect to basis B, तो वो मैट्रिक्स आपके पास आएगी five minus one three minus six four minus six minus six two minus four. तो आपके पास फाइनली क्या हुआ कि ये मैट्रिक्स बन गई, ठीक है, ए एक मैट्रिक्स बन गई ट्रांसफॉर्मेशन की विद रिस्पेक्ट टू जो आपका स्टैंडर्ड बेसिस था इसके विद रिस्पेक्ट टू। आपको फाइंड आउट क्या करना है, Minimal Polynomial find out करना है। सो सबसे पहला टास्क होगा कि आप करेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल निकालो, ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल पुट करो, ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो, तो ये बनेगा आपके पास that is five minus lambda minus six minus six minus one four two three minus six minus four equal to zero. अब आपको एक करेक्टरिस्टिक इक्वेशन फाइंड आउट करनी है और उसके रूट्स फाइंड आउट करने हैं। सो, जो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन है उसको फाइंड आउट करने का एक शॉर्टकट तरीका ऑलरेडी मैं, अ, शेयर कर चुका हूँ, आप उसकी वीडियो देख सकते हो। और फाइनली जो आपके पास, अ, करेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल आएगा वो होगा T minus one into T minus two का होल स्क्वायर। तो ये करेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल है, इसका डिटर्मिनेंट सॉल्व करके आपके पास ये करेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल आ जाएगा। तो अब पॉसिबल वैल्यूज क्या हो सकती है, सोचने वाली बात है कि possible values minimum possible possibilities क्या हो सकती है Minimal Polynomial के लिए। Minimal Polynomial के लिए पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती है। तो एक पॉसिबिलिटी तो है आपके पास कि टी माइनस वन हो इंटू टी माइनस टू हो, ये हो, ठीक है। और दूसरी पॉसिबिलिटी आपके पास टी का मतलब बेसिकली टी नहीं होगा यहाँ पे, अगर आप लैम्डा भी कर लो, ये बेसिकली वेरिएबल चेंज हो गया, तो ये टी की जगह पे आपके पास लैम्डा आएगा, टी की जगह पे क्या आएगा लैम्डा।
तो करेक्ट कर लेते हैं हम इसे, that is lambda minus one into lambda minus two का स्क्वायर। तो एक पॉसिबिलिटी है तो ये दोनों की जो आपके पास है सिर्फ एक सिंगल सिंगल फैक्टर आ जाए। एक होगा आपके पास कि lambda minus one into lambda minus two का होल स्क्वायर। देखो Minimal Polynomial का मतलब ये होता है कि अगर मान लो आपके पास जो करैक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल का हर रूट के कॉरस्पॉन्डिंग एक फैक्टर तो आएगा ही आएगा। जैसे इसके दो फैक्टर्स हैं तो एक फैक्टर तो पक्का आएगा ही आएगा। तो हमें चेक करना है कि क्या ये दोनों फैक्टर मिलके इस मैट्रिक्स को किल कर देंगे, इस मैट्रिक्स को मार देंगे, तो हमें ये चेक करना है। अगर ये नहीं होगा तो डेफिनेटली ये तो होगा ही होगा। तो सबसे पहले हमें चेक करना है कि ये दोनों मिलके, इन दोनों मिलके का मतलब क्या है, जैसे आपके पास आएगा a minus one times I, इसे यही लिख सकते हैं हम, और इसे लिख सकते हैं a minus two times I. जो मैट्रिक्स है आपके पास, उस मैट्रिक्स में एक बार जैसे आपने क्या किया, इस मैट्रिक्स में वन पुट करो, जब वन पुट करोगे तो आपके पास बनेगा four minus one three, four minus one three, फिर आपके पास बनेगा सिक्स, हमने वन पुट किया तो minus three six, six minus two और फाइव। फिर आपने इसमें टू पुट करना है, जब टू पुट करोगे तो आपके पास आएगा five minus two, three minus one three, three minus one three, फिर आपने minus six four six as it is. जब आपने उसमें लैम्डा माइनस टू पुट किया, मतलब लैम्डा की वैल्यू टू पुट की, तो आपको मिलेगा थ्री, यहाँ पे मिलेगा टू और यहाँ पे मिलेगा माइनस सिक्स। बाकी सारी वैल्यूज एज it is होंगी minus six minus one three six. अब इन दोनों मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करो तो आपको जीरो मैट्रिक्स देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगा? Zero matrix. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो पॉलिनोमियल था इसने किल कर दिया किसको, ए मैट्रिक्स को किल कर दिया इन दोनों पॉलिनोमियल्स ने मिलके। अब आपको यही पूछा गया था कि Minimal Polynomial फाइंड आउट करना है, तो Minimal Polynomial आपका क्या हो गया, आ, ये बनेगा आपके पास lambda square minus three lambda plus two equal to zero. ये आपका क्या हो गया, ये आपका Minimal Polynomial हो गया। ये क्या हो गया, Minimal Polynomial हो गया आपका। तो इस तरीके से हम Minimal Polynomial निकाल लेंगे। बेसिकली ये चीज़ कुछ नहीं थी, ये चीज़ सेम है कि आपने मैट्रिसेस पे अप्लाई कर दिया, एक बार लैम्डा को टू रखा, एक बार वन रखा और उसके बाद आपने इसे सॉल्व कर दिया, दो मैट्रिसेज आ गई। ये तो हमें पता है, ये तो करैक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल तो पक्का सेटिस्फाई करेगा ही करेगा। हम करैक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल से एक छोटा पॉलिनोमियल देखने की कोशिश करते हैं कि क्या वो पॉलिनोमियल मैट्रिक्स को किल करेगा।
केले हैमिल्टन थ्योरम बोलती है कि ये जो करेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल आपने निकाला, इसमें लैम्डा की जगह पे ए पुट कर दो तो पक्का मैट्रिक्स ज़ीरो बन जाएगी। आपने इसमें ए पुट किया, ए माइनस आई और ए माइनस टू आई का स्क्वायर, तो पक्का ज़ीरो बनेगा आपके पास। क्या इससे छोटा कोई पॉलिनोमियल है? तो इससे छोटा पॉलिनोमियल आपके पास देखो क्या कर सकते हो, लैम्डा माइनस वन की डिग्री तो एक है, इससे छोटी तो क्या डिग्री करोगे, तो लैम्डा माइनस टू की डिग्री टू है, तो इससे छोटी आपने इसकी डिग्री एक कर दी। तो ये Minimal Polynomial की पॉसिबिलिटीज में था और बाय चांस ये Minimal Polynomial बन गया। तो ये था आपके पास Minimal Polynomial का छोटा सा कॉन्सेप्ट। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर इसमें कोई भी डाउट है, कंसेप्चुअल डाउट है, आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो या मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। सो, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए Abhyaskul के साथ।